दिखने में तो पड़े लिखे लगते हो फिर जेल में क्यों हो अब यहां कौन सा बड़ा काम कर सकते हैं सर जो टाइम वेस्ट होगा टाइम पास के लिए ही बता दो सर वैसे तो सारे बच्चे अपना दिल खेल कुद में लगाया करते हैं पर मेरे बेटे ने मेरी बातों को दिल से लगा लिया तो ऐसी कौनसी बात उससे कह दी सर मेरा बेटा क्या हो गया आजा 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 मेरे पास आजा आजा अब ही अगर इस्माइल कर दूना तो दस लड़कियां गाया तो पेस बदल ले बहुत बद्बू आरिये तेरे मुझ से अब अब सबको जोग सुनाना बंद कीजिए और बच्चे को संभालिए जो आजा बेटा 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 ओ चुपो जा रोते नहीं बेटा चुपो जा चुपो जा मेरा बेटा मेरा लाल तो फेस मदले बद्बू आ रहे होगी उसे तेक ले मुझ पर पंच मार रहा है ये तू इ हम अब समय कर ला कर ला चा कि ऐसा है जब फिए ना तो मेरे पास लेकर आज आजी सुनिये तो कुछ खानी रहा है रो रहा है लाओ मुझे देदो मुझे देदो मेरे पास आओ मेरे पास आओ आजा अब देखो तो टीवी देखो टीवी देखो देखो पाइट चल रही है सुनिया जी इसने फिर सरवना शुरू कर दिया कहा है ना इसकी चिंता तुम मुझे पर छोड़ दो आजा यह आटो वार एंकल है इनको मारो तो जरा अपने बच्चे को समाल लो नहीं तो तुम्हारे लिए ही मुश्किल खड़ी करेगा वो रास्ता भटक गया है सर नजर रखनी चाहिए थी कितना पढ़े लिखे हो भाई तेंद फेलूं सर डिग्री तो है नहीं तेरे पास और मुझे सला दे रहा है मार के भी देख लिया उसे है बंटी को क्यों मारा तुने मुझ क्यों बना रहा है अब कोई फाइदा नहीं चल हाथ मिकल मार खाकर रोने की जगा तु एंजॉय क्यों कर रहा है मारने में भी मज़ा मार खाने में भी मज़ा है और मारो मारने में भी मज़ा और मार खाने में भी मज़ा ये क्या बात हुई सर ये बच्पन में ऐसा है तो बड़ा हो के क्या करेगा संय कहल लकारफिजी है कि लग टे शें रुड़ hasli लग बिछski है естноbahnث कि ल करिद이지 संच भी थूड़ उसके बाद क्या हुगा सेर उधर देखो तुम लोग स्टुडेंट्स हो या गुंडे हो जो बीज सड़क पर जगड़ा कर रहे हो आज के बाद अगर किसी भी जगड़े में तुम लोग नजर आए ना तो पीडी एक के तहट अंदर कर दूंगा समझ में आया इन दोनों ग्रूप के लड़कों के नंबर और अड्रेस सेपरेट नोट करके इन लोगों को छोड़ दो चलो जा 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 चलो सब लोग यह को फियुए परैटिसिपेट करने के लिए वहाँ कोई कबड़ी का खेल रहा था कौन सी पढ़ाई कर रहा हैं तुमारी पढ़ाय लिखाई के लिए तुमारे गार्जियन लाखों खर्च कर रहे हैं और तुम लापरवाह होकर जगड़े के मज़े ले रहे हो जिस उमर में पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए उसे वेस्ट कर रहे हो अगर ये बात तुम्हारे गारजिन को पता चले तुन्हें कितनी तकलीफ होगी उनको पता है सर मारने के लिए उन्हों नही इस लड़के को छोड़ दो और इसके बाप को शाम तक अंदर रखो अब बेटे की गलती की सजा बाप को मिले ये किस कानून में लिखा है सर अगर बच्चा रोए तो बगल वाले को मारे ये किस कानून में लिखा है सब कुछ बता दिया क्यों सर बस एक बार बिलकुल भी नहीं लाइफ में जब कभी भी ये जगड़ा करेगा मैं हर बार तुम्हें ही अरेस्ट करूंगा तो यह है मामला सर आपका टाइम खराब था इसलिए आप इंस्पेक्टर की नजर में आ गए वो तो पहले से ही हीला हुआ है अगर हो सके तो अपना मुहला बदल लो अगर मेरी बात मानों तो आपको यह शहर ही बदल देना चाहिए अगर आप यह सोच रहें के टेंथ फिल की सलाह क्यों मानूं तो सेम प्लेस रेगुरर मिलेंगे फिर आगे की कहानी भी सुन लूंगा क्या हुआ कोई बुरा सपना देखा क्या हाँ जी मेरे बेटे के दुश्मन उने आपको जौन से मार दिया है ऐसा सपना देखा मुझे इसी बात का डर था कि एक नहीं दिन वो लोग मुझे जरूर मारेंगे पर यह तो बताओ मुझे उन्होंने मारा क्यों सिर्फ सपना आय उन्होंने वजह नहीं बताई अगले दिन मेरे रूम में सिगरेट ही सिगरेट थे और मेरे पिता ने मुझे रूम में बंद कर दिया ये कहकर कि जितने सिगरेट मैंने तुम्हारे रूम में रखे Raw सारे के सारे तो में पीने और कमरा बंद कट दिया यह सही है अधी रात को कौन सा सीन दिखाता हूँ और फिर मैं रात भर सिग्रेट पी-पी कर फेंकता गया और सबेरे तक मैंने सारी सिग्रेट पी ली फिर सिग्रेट के धुएं से मुझे एकदम नफरत सी हो गई उस वक्त के बाद आज तक मैंने कभी भी सिग्रेट को हाथ तक नहीं लगाया तो अब मैं समझाता हूँ कि हम लोग क्या करें हम अपने बेटे को गुंडों के पास में भेज देंगी और उनके बीच में रहकर वो लड़ाई जग्रे भूल जाए अब पागल हो गए है क्या हम लोग उसके साथ है तो इतना उचल रहा है वो हम नहीं रहेंगे तो पता न तिरूपुरम आंधरा और तमिल लाडो के बॉर्डर पर है जब आंधरा और तमिल लाडो अलग हुआ तो तिरूपुरम के बीच में से वो रास्ता निकला गाओं के एक तरफ तमिल लोग रहते हैं और दूसरी तरफ तेलकुल लोग रहते हैं इस गाओं के लोग उस गाओ में नहीं आ सकते एक दूसरे को मारते कारते अतनी जिन्दगी गुजार रहे हैं इस गाउं के बीच लकीर इसलिए खीची गई ताकि तुम लोग एक दूसरे की जान ना लो लेकिन तुम तो एक दूसरे को मारने पर तयार और केशव तुमने उसका पांग क्यों काटा और क्या करते, सर पंजी? हर बात पे जगड़ा करने के लिए तैयार रहते हैं लकीर किसली खीची गई कि लोग इधर ना आ सके और इधर के लोग उधर ना जा सके आपकी जबान रखना चाते हैं हम लोग इन लोगों के आदमी हमारे एरिया में आकर हमारे आदमी को काटना चाहते तो हम क्या करें गुत्ते की दुम कभी भी सीधी नहीं होती ऐसी गल्टी इन से दुबारा ना हो इसी लिए टांग काट कर कॉल कर दिया हमने पहले हमारे आद्मों को उकसा कर अपने अरियों बुलाया और अब तुम लोग बास अप्लट रहे हो दोखे बास कहीं के मुत्तु पंचात में किस तरह बात करनी पता नहीं क्या जायदा जागीर होने से को इंसान बढ़ाने होता गांव अच्छा होना चाहिए दिल अच्छा होना चाहिए एक टांग चली गई तो तुम ऐसी हरकते करोगे कितने लोगों की जाने चली गई उसका क्या तुम दोनों को मैं आखरी चेतावनी दे रहा हूँ इसे चेतावनी समझो या फिर कुछ और आज के बाद कोई भी शक्स इस तरफ से उस तरफ और उस तरफ से इस तरफ आया तो बिलकुल अच्छा नहीं होगा यह आखरी चेतावनी है इसके बाद पंचाथ कारवाई कर सकती है इसके घरवालों को दे दो जी सर पंची कुट्टे के पास दुम होती है पर दिमाग नहीं होता चलो रहे कि यह क्या भाई हमारे आदमी की टांग काटके हमारी बेजती कर दी और हम लोग खड़े-खड़े तमाँशा देखते रहे हैं टांग बदले हमें भाँ और करने का समाना गया अब टांग के बदले में सीधा सर को secular सभी कुछ होने के बाद हमारे साथ कौन आएगा अब कोई न कोई तो इस दुनिया में होगा ही जो मेरा ये काम करेगा तिरुपुरम वहाँ पर एक इंजीनिरिंग कॉलेज है वहाँ पर दोनों लोग पर सकते हैं बस कॉलेज के अंदर नियम यह है कि जगडा नहीं होना चाहिए इसलिए जमीदार ने वहा किया है लगता सब कुछ फिक्स हो गया है अब उसे कैसे भी कंवेंस कर लीजी अप मेरी कंपनी वालों ने मेरा ट्रांसफर तिरुपरम कर दिया और अभी पोस्टिंग के लिए सिर्फ दो महीने है और तुम्हारा से मिस्टर में शुरू हो जाएगा इसलिए मैंने तेरा ए क्या लगता है आप लग नहीं रहोगे तो मैं जीऊंगा नहीं पापा आपने मुझे समंदर में भी धकिल दिया ना मैं मचली पकड़के उसको फ्राइब करके खा जाओंगा समझ गए ना मैं कहीं पर भी जी सकता हूं अरे बेटा मा तुम फिक्र मत करो मैं बात कर रहा हू नुग जाए मुझे यह डर है कि ताटा है ताटा है अधा था कि मा का ख्याल रखना अठेक है जल्ती फागों यहां से करेंज का मूद ना चेंज हो जाए कि अगे कि अगे अगे कि और चूल कि अग अगे अगे यह तिरुपुराम तिरुपुराम उत्रो उत्रो तिरुपुराम आ गया उत्रो भाया ये खेती ये पहाड़ियां ये हर्याली ऐसा लगता है आप मुझे किसी दूसरे राजजमें लेकर आए हो हरे नए ने हम लोग इसी राज़में है भाई मुझे तो डाउट था हम अपने राजजमें हैं वो खेती दूसरे राजजमें है क्या कहा है सर या अन्दरा तमिल्णाडू का बॉडर है इस तरह फान्दरा ऊधर तमिल्णाडू तो बाप ने मुझे बॉडर पिलाके खड़ा सर आपको इधर जाना है उधर गया तो वहीं कि रह जाओगे पापा मैं पहुंच गया हूँ काओ जाते ही तेरी आवाज में कितना फर्क आगया है उतरते ही फोन कर लिया तुने आवाज तो बदलेगी ना पापा पॉलिशन से भरे शहर से निकाल कर अचानक साफ सुत्रे वा कहीं भी भी बेज़ दो तुम जीलोगे एक और इडली दो मुझे बेटा नहीं तुसके हिस्से का मैं खाऊंगा ना खाईए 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 भाई सांबर खाऊगे सबट कर रहा है अरे सपोर्ट नहीं सांबर ब्रेक फास्ट यहां पर फेमस क्या है इधार इडली सांबर बहुत फेमस है पापा मां के हाथ का खाना खा खा कर मैं बोर हो चुका था यहां पर इडली सांबर बहुत फेमस है वो खा कर आपको फोन करता हूं चल अरे हां एक सेलफी अब स्माइल कर ले लो बेटा सो रुपए में सो रुपए में ले लो अरे सो रुपए में कौन खरी देगा यार कोई भागली खरी देगा यह क्या है बीच रास्ते में बांध कर रखा है यह देखो यह होटल है ठीक है खाते हुए बात कर लेते हैं आज़ा भाई टूपलेट सांबर इडली मेरे होटल में कदम रखते ही इतने सारे ग्राहक आ गए दो प्लेट सांबर इडली जल्दी यहां अरे बेवकोफ नीबु कोई इतनी बड़ी तलवार से काटता है छोटे चाकू से काटते हैं रुख जरा पूरा खराब होगे ना पागल कहींगा कि ए हिंदी समझ में नहीं आती गया कितनी बार बोलना पड़ेगा सांबर इडली दे जल्दी तुम सबको मेरे बार में पता नहीं है अभी बताता है तुम लोग आदमी हो कि जानवर हो यार ऐसे कैसे हो सकते हो तुम लोग अरे जगड़ों में इंट्रेस्ट में भी तो रखता हूं लेकिन ऐसे सांबर इडली के लिए जगड़ा करना अच्छी बात नहीं है यार अच्छा मेरा बैग लिलू मैं कि अरे दादा कम से कम आप तो इन्हें समझा ही सकते हैं ना कि अर्शा कुछ़ों लों वार रड़शा हैं इन्हें वार ौट पानी पीलो लो पीलो अरे कोई बकरी को गाड़ी से उड़ा दिया एसी पूरी फैमिली पीछे पड़ गई थी मेरे वो क्या है कि दो दिन पहले उसका अदमी धर आया था उसकी टांग काट डाली उसी उस्से में टांग काट डाली पागल हो क्या पागल नहीं दूश्मनी तेलगू या उधर नहीं आ सकते तमिल वाली इदर नहीं आिसके यहां का सारा फेसला पंचायत करती है यहां कोई भी जगड़ा हो फसाद तो कोई पुलीस वाले के पास नहीं जाता यहां तो पुलीस टेशन है ही नहीं तो फिर भाई पुलीस यहां कहां से आएगी लगता है यह बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग है अच्छा असल में यह जगड़ा क्या था ए तुम पढ़ने के लिए आ हो ना तो पढ़ाई करो प्रिंसपल परमात्मा अदमी है एक दम स्ट्रिक्ट है प्रिंसपल के इजाज़त के बिना कॉलेज में कोई पंक्ची भी पर नहीं बार सकता तमिल वाले हो या तेलगू वाले वो सब कॉलेज के बार एक बार केंपस में कदम रख दियाना तो सब एक समान उनके रूल के हिसाब से चलना पड़ता है जिसे भी कॉलेज में पढ़ाई करनी है उनके होस्टल में सबको मिलके रहना पड़ता है बहुत बजाया वाई रेखा इन दोनोंने मार पीट किये एक विक के लिए नहीं तो जवाब नहीं रजनी कान तमिल से ज्यादा अच्छा काम तेल्गू में करते हैं इनकी बातों से लगता है रजनी कान से यह कुछ ज्ँश्य जयादा इंस्पायर है रिखा वन वीग के लिए नहीं इन लोगों को वन मंथ के लिए सस्पेंड़ करो अगर ऐसा को है तो दंडे से मारता उसे इसलिए वह तुम्हारे जैसे लड़कों के लिए राद बर दरवादा खोल के सोता है सामने दुश्मान एक गोली एक दुश्मान मतलब हमारी कॉलेज में चगड़ा होता ही नहीं है भाई एक बात बताओ तुम कॉलेज में पढ़ाय करने के लिए आये हो यह यहां आके मार्पिट करने के लिए आये हो अरे बताओ ना भाई लगता है माने का नहीं नल्ला सीनू के देख रेक में एक बार महीने में फाइट होती है जीतने वाला महीना पर श्यर की तरह रहता है और हारने वाला बिल्ली की तरह है एई इसकी तो अब तुम लों के बारी आज महीने के पहला दिन है ना आज फाइट होगी अरे तो फिर वही चलो ना भाई पाता था कि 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 कॉलेज में ज्यादा दिन तुम टिकने वाले नहीं लगते हो यह लो मेरा कार्ड जरूरत बढ़े तो मुझा याद करना कि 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 अरह क्या बलकेश अरे इटली खाया उनका सांबर निखा सकते हम लोग उनका कपड़ा धोना पड़ता है हम लोगो को तो यह थे भार खायगा तो कैसे चलेगा है जौ बार उनको इस एड़ी कहीं का ये काव इसे नहीं होने वाला है इस महीने भी तेलगु वालो का ही सरुठा रहेगा ये लूंगी रख ले अपने पास अगली पार किसी धनके बंदे को भीजना अरे ये तो पूरा लू निकला किया चाहिए को क्या कोल्डेंग गे में पार्टिसिपट करना है पांसो रुपय लगेंगे बैठ जाओ सब बैठ जाओ एक नया बखरा आया है ईए देखने में तो अच्छा लग रहा है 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 अंदर आई अइसी पिछ पर पहली बार है नहीं पता नहीं हां लेकिन चार मुख्य खाकर वपर चल जाओंगा आजाओ इस जबख्राद वालान हो जया बारो क्वोण चलो बारो उच्छो वो मारेगा तो एंजोई करूगी या मैं मारोगा तो एंजोई करूगी कोई भी मारेगा तो एंजोई करती है अरे गुरू उदर कोई मार रहा है इसलिए तो इदर आ गया मैं अरे उनके लोगों को मार रहा है अबे क्या बख रहा है तो सारे सवाल यही पुछेगा तो वो चला जाएगा चल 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 मार मार अरे गुरू पर वो है कौन है इससे क्या अपने अपोजीशन वाजे को मार रहा है बतलब अपना ही है यार हाँ ये गुह इसा ही आए है ये वह झाल आए हुए थाथ बाल जे बाल हुआ हुआ है हुआ अ हुआ हुआ है ए मैं तुस्ते पूछ रहा हूं कौन है तु नियू जॉइनिंग है अच्छा यह बात है तो फिर तुम यहां क्यों हो प्रिंस्पल के कभी में होने चाहिए शहर से आये हो लोग गाउं से शहर जाते हैं और तुम शहर से यहां पढ़ने आये हो मेरा भी यही प्रॉब्लम है सर शहर में कुछ होता नहीं है सर वहां तो कोई साथ भी नहीं देता है लेकिन यहां पर मैं साथ मिल जुलकर पढ़तो लूँगा बहुत मज़ा आएगा सर प यहां पढ़ने वादे सभी बड़े-बड़े आदमी बन गया ऐसा प्रिंस्पल साब कहना है लेकिन उनकी बात पर ध्यान मत देना तुम्हारे रूम में रहेगा तुम्हें खाने पीड़े के सिवा कुछ सुचता है क्या रहने के लिए सिर्फ रूम नहीं देल भी होना चाहि तो भाई उस लड़के के बारे में पता चल गया है वह कॉलेज में नया जॉइन हुआ है गलती से वह बगल में चला गया था मगर होशियारी से बचकर निकल गया यह बात हमें पता चलिए भाई ठीक है तुम लोग जाओ खेती किसकी करें उन लोगों को उसने भगाया है इ उस पर अच्छी तरह नजर रखना पड़ेगा गुडी इवनिंग सर गुडी इवनिंग आई विल स्टडी सर गुड़ बॉआई क्या ब्रो यह हॉस्टल इतना साइलेंट क्यों है यहां कोई मारता काटता नहीं है रूम और बातरूम को छोड़ कर हार जगा सीसी कैमरा फेक्स है इसलिए जो भी करते है ना एदर उदर ही करते हैं एक मैना वेट करना पड़ेगा पता नहीं मेरे बाप ने मुझे कहां पस तो रजनी कांथ है तेरी तो अब भी तुझे डाउट हो रहा है क्या अरे गुरू यह हिंदी बहुत अच्छे से बोल लेता है यह तेल्गों है यह तामिल है पूछो पूछो ना ब्रो आप तो हिंदी यह तम फटा-फट बोलते हो बाई मुझे फोर लेंग्वेजे साती ह अब यह उसे चार-चार लेंग्वेज आती है कुछ ना कुछ तो गडबर जुरूर है मेरी बात सुन कुरू मेरी बात सुन आ का कितना खुबसूरत है तुम आंधरा क्यों हो ना अंधरा का नहीं हूं तो यहां नहीं रह सकता क्या अरे तो रूक यार इतने दिनों से उनके तेरी वज़े से पहली बार हमें सर उठाकर देखने का मौका मिला है कल से दिखाएंगे हम अपना जल्वा खेल शुरू हो गया है इसे देख हां यह तो सही है ना ब्रो में अभी आता हूँ है कॉलेज के अंदर पहली बार कॉलर उठाकर जीने का मौका मिला है तेल गूता मिल में फार्क मत समझना लड़की होनी चाहिए अट्टा में अधर जूनियर और उख़ी सिनिय से है क्या ओलेज में इतनी सारे लड़किया है फिर तूझे मुझसे क्यों फ्रेंडशिप करने वह सब तेरे से खुब सुरत है मुझे क्यों चुनेंगी और कर तो नहीं देख राए तो होट बेवी एक सो तो भुखार है तो होट नहीं रहोंगी क्या हो सुझी हम लोग शादी कर लेगा तु थोर्ड यर में है और मैं फोर्थ यर में तो नेक्स यर कर लेते हैं मैं नेक्स यर फोर्थ में आ जाओंगा किस ते छिर घा दियाँ शुजी अलिवी ढुंग अल्गेक जार में यहों है किसे चैוח किया से ङरे परजा kay बताओ ना, बैक लोग्स कितना है? थ्री तुम्हारा चाहरा ही जूट बोल रहा है, मगर उंगलियां सही बता रही है कौनसी क्लास में हैं? थार्ड यर सी एसी ओहो, मेरी क्लास में? सिलिबस कहां तक पहुँच गया पता भी है? बता क्लास क्लास में जाओ, जाओ, क्या हुआ, तुम्हों लोग तो ऐसे खड़े हो गए, जैसे बिखारी रजगुला देखकर फौरन खड़ा हो जाता है, बैठ जाओ, इंजिनिरिंग कॉलेज के अनेजुकेटिट फेलोज लास्ट सेमेस्टर की टॉपर है कार्तिका गिवानदी घैंज ठेरो ठेरो क्या बात है बेटी इतने कॉंफिरेंटली खड़ी हो गई तुम चार सब्जक्ट में फेल हो गई हो और दो सब्जक्ट में जस्ट पास हुई हो और तो ब्लैक लिस्ट में तुम्हारा नाम सबसे उपर है अव डेर यू सराभी ने तो कहा कार्तिका मैंने एम कार् अरे सरा सुनो मैंने तो हाथ से बता दिया लेकिन तुम्हारा रिजर्ट बताऊंगा तो मेरे हाथ पर कम पड़ेंगे अरे बाप्र इंग्लिश कमारे यार कितना विट अब देती हो तुम तो कौन है इतना प्रास्णि गाश्र। रहा है तो है संधिशन रोर की थे परेसंटेजग्स इतनी बने थी 91 91 तेस्ट में या सेमेस्टर टेस्ट में क्या बेकार के जोग में बार बार हसता जा रहा है मुझे तेरी काभिलेत पे शक हो रहा है मैं तुसे सिंपल सा सवाल पूछूँगा बस उसका जवाब देदे ना ठीक है सिसे क्या मतलब है उसकी फुल फॉर्म बताओ कंप्यूटर स्कैनर क्या गलत बोल दिया एफ और एजुकेशन हाँ एजुकेशन सर वेचारा नाया आया है ना इन लोगों के साथ कैसे मिल जूल कर रहेगा मैं तो यही सोच के परिशान हो रहा हूं ग्रेट सिंक्रोनाइजेशन तुम लोग दूद और पानी की तरह मिल कर रहो उसी में तुम्हें खुशी मिलती है न तो और करो सर हमारी क्लास नहीं लोगे दस के आगे एक शुने लगाओगे तो क्या होगा दस अब एक गधे स्वाब भी तो होता है सर मैंने हिसाब नहीं किया तो इतने समझदार लोगों को मैं कैसे पढ़ा सकता हूं बता अभी कौन बनेगा करोड़ पती खेल रहा होता ना तो फटा कि बीचे होस्टेल तक आगया कि तुम टॉपर उसोच कर बात करने में टेंचन हो रही थी लेकिन अब तो सब कुछ पता चल गया ना तो हम फ्रीली बात कर सकते हैं ना क्या बात करनी है हम दोनों में बहुत सारी बातें सिमिलर है तुम्हें जगडा पसंद है मुझे भी ज टेला चाहिए मा क्या रे कैसा है बेटा जखम पे मरहम लगा रहा है ना इस बार चोट शरीर पर नहीं दिल पर लगी है मा क्या हुआ बेटा यहां पर एक लड़की को देखा मा तेरी तरह ही महालक्ष्मी देवी का रूप है लेकिन अंदर से वह पूरी फुलन देवी है मा उस लड़की की उसका घमन भगमा ने उसे कॉक्टेल बनाया है मा सुनते हो हमारे बेटे को कोई लड़की पसंद आगी है आधते बिलकुल बुरी है लेकिन तारीफ करने की कोशिच कर रहा है इसके दिमाग को पूरी तरह डैवर्ट करने के लिए हमारे डाकू को वालमिकी में तबदील कर करने का यही तरीका है लड़की को बोल दिया तुमने कैसे बोलो समझ भी आ रहा है एक अच्छी से लव स्टोरी फिल्म देखो एक लव स्टोरी किताब पढ़ो और एक अच्छी से फिलिंग पेपर पर लिख डालो उस लेटर को पढ़ने के बाद लड़की को लगना चाहि क्लास में तो मुझे क्यों देख रहे थे मैं तुम्हारी तरफ क्यों देखने लगा मैंने देखा कि तुमने मेरी तरफ क्यों देखा मुझे क्यों देख रहे हो यह देखने के लिए तुम देख रही थी ना यह देखने के लिए बात पल्टो मथा अरे गुरू उतर देखो तेलगु है, इसलिए देख रहा है देखो अब मैत पढ रहा है, अग्रेज फिल्म देखते हैं, तो अंग्रेज हो गए कै अब कुरू, कर Bennett देखो तो वो तेलगु किताब रहा है मैं मःत पढ रहा हूं, मैत वाहना हो गया ग्या इस क्याला दे, कैसी होगे, हर बात पर शक करता है पीने का अलागी मज़ा है अधे गुरू, उसने देख टेल गुमेड़े, इसे तेलगु नहीं आती है, इसलिए लिख करके काट रहा है हौ, पक्का वो तमिल वाला ही है सुना है, शेहर की लड़कियां सरफ यहां तक कप्ड़े पहनती है हाँ यार यहां की लड़क cheating अभी update का हूँ है हम लोग यहां तक कपड़्य पहने न तो भी लड़के देखेंगे अरे कार्टिका तीरे लेक्ले लेकल है कितने लोग लिखेंगेatus eyes इसको भी लिख सकते हैं इसको भी तो लिख सकते है इस किस ने लिखा है कोई हरी है सोचा था मुझे तो लगाई था कि इसके पास से लेटर ज़रूर आएगा पर दो दिन लेट हो गया चल पर हाई तुम बहुत क्यूट हो बहुत स्मार्ट हो बहुत इंटेलिजेंट हो बहुत डेरिंग बाज ऐसा तो मुझे कहोगी रहने देते हैं यह लेटर नहीं पड़ते हैं तुम लोगों को मैं कितना टॉचर करूंगी हां जाने देना बहुत इंट्रेस्टिंग लग रहा है तुम कंटिन्यू कर तुम बहुत खुबसूरत हो तुम समझदार हो तुम्हीं देखकर दस लड़के गिर जाएंगे अगर कि उसे ने कहा तो विश्वास मत करना क्योंकि फूल एप्रिल फर्स्ट को बनाया जाता है लेकिन तुम पूरे साल करती हो असल में तुम्हारा प्लस पॉइंट है कलर वो गधे को भी होता है आखे अगर अच्छी है तो जश्मा क्यों चेहरा अगर तुम खुबसूरत हो तो अश्वेले राय को क्या कहेंगे तुम अगर साफ साफ कहूं तो तुम्हारे माक्स की तरह तुम्हारी खुबसूरती भी है तुम्हार टुप्शास तुम्हारा आशिक इससे तो सपक सिखानाई होगा ए रुक ना, वो लोग भूखे शेर की तरह सो लोग हैं और हम नाजुक सिर्फ पांच लड़किया है क्यों से पंगा ले रही है तू, चलना आसे चलना ए चल दी आओ ए यहां CCTV कैमरा लगा है सिसी टीवी होने से कुछ नहीं होता प्रिंसिपल के कमरे में फ्यूज होना चाहिए यह कब निकाला यह पताना ज़रूरी नहीं है चलो कितने दिनों के बाद होई है लोग किसमत से धन दौलत लेकर आते हैं और यह क्या अंडर वै लेकर आया है हुआ है यह इसलिए इनके माबापने यह यहां भेज दिया है जिससे चिपाना चाहिए था उसे मूब पर डालकर सो रहा है यह पेवकूफ इसका रूम नमर क्या है 508 चल रूम पंच कर लाइट ओन कर लाइट ओन कर क्या रहे राची सुबह तो आई थी रात को किसी और को बेजना प्यार ब्यार करेंगे यह क्या कह रहा है मैं सुबह ही आए थी और अब दूसरी को बेजने के लिए क्या रहा है इसकी नजर में मैं कोई ब्रोकर हूं क्या इसको थो मैं अभी सबख सिखाती हूं मैं रहे रिस्पॉंस आई गा लेकिन तुम ही आगी एक उप्सुरत नहीं हूं मेरी हर चीज से तुम्हें प्रब्लम है तुम जानते क्या हो मेरे बारे में मेरी ओरिजनालिटी क्या है पता है मैं दालू पीती हूं सब्सक्राइब दो रेखा, साक्षात सरस्तोती देवी आरेंगे साथ में लक्षमी आती हैं तो कितना अच्छा होता अब तक आई क्यों नहीं रेड़ा एक्सक्यूज मी आप कल दिखाई नहीं दी पती के साथ पिक्चर देखने गई थी या जी तुम लेहां क्या कर रहे हो तुम्हारी सीट बहा है तुम्हारी नकल गरके पूरे युनियोश सिटी में टॉपर बन जाओंगा ना बक्वास मत करो हौ जाकर पिसीट पर बैठो पना सरसे कंप्लेंड कर दूंगी अरे तुम अपनी सीट पर बैठो अपने पेपर्स लिखो और यॉनियो सिटी में टॉपर बन जाओ समझी सब्सक्राइए रुचा है मैं जा रहा हूं जाओ अरो बापरे, टेक्स्ट्बूक को पूरे दुपटे में जरॉक्स मार दिया है मैनत करने की बाद की थी अक अक फित्त' मेहनत के तुम्हारी? फ्लीस फ्लीस प्लीस परीजीं मैं तुम्हारे हा चोड़ती हूं अबर इसमार पंस्ट होीbest, यह हजी इसमार मुझे मुझे प एक्छा होना है ठीज फ्लीस प्लीस मैंने के बाद भार मिलना एक हग तो इस तरह ड्रेस पर लिखना बच्पन से आदत है क्या अभी पेपर लिखो बाद मिल्ला कैदी नंबर 147 देखी नहीं वाली मुवी आरी है ना सूपर हीरो एड़ टॉप वो भी सूपरेटी होगी क्या मुवी बनाई है एक्तम रियलिटी पर है वो जो पीछे बैठा है ना अरे इतनी बड़ी स्लिप लेकर आया है चल लेकर आया वहां तक तो ठीक है लिखने के बजा हवा में क्या देख रहा है यह आंसर है यह आंसर किस क्वेश्चन में लिखना है पता नहीं चल रहा है सब्सक्राइं क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी थैंक्स फोन उठाया वैस इसे लगा नहीं था कि तुम अपना नंबर मुझे दोगी करतिका फोन कट मत करना लाइव का मैठर है बक्को दस मिनिट दो की तो हम क्लियर ली बात कर लेंगे दस पजे लाइब्ररी में अरो बापरे दस मिनिट बाकी है अभी तैयार होता हूं आराम से आराम से सुबा की कर रही हूं आएम वेटिंग अप यह सारे चिट फिर से बनाने पड़ेंगे जस्ट टेन मिनिट्स जो भी बात करनी है बोलो मैं सुनकर चली जाओंगी तुम्हारी पीट को देखके बोलू बोलो कार्थी का वो तुम्हें से देखती हो तो मैं डिस्टरब हो जाता हूं थोड़ा पलट जाओनो प्लीज पहले मेरी लाइफस्टाइल ऐसी नहीं थी करती का रोज एक फाइट रोज एक केस मेरे पापा कहते थे मेरे पैर जमीन पर नहीं रुखते थे और तुम्हें देखने के बाद सच में मेरे ये पैर जमीन पर नहीं ये करती का तुम मुझे सच में बहुत पसंद हो अगर कर्तिका कि पर्सों जो एक्जाम दिया था उसका रिजल्ट आ गया है लास का टॉपर है कारतिका कारतिका तुम नहीं तुम-कारतिका हो जो क्लास में फर्स्ट आई वह एल कारतिका है मैं हां तुही बेटी खड़ी हो जा गीफ वेरे बिगेंज थैंक्स अब कर चला गया है क्या सब्सक्राइब यार मुझे तो कुछ समझ में यार रहा है कमालों और अब मेरे सामने ही यह आक्टिंग नहीं मिली थी तो दुखी मिल गई हूं तो दुखी बात क्या है तब ना मुझे पड़ाई आती थी और नहीं तुम्हें लेकिन अब तो सब चेंज हो गया है तुम तक लास्ट आपर बन गई हो तो सोचा मैं ही साइड हट जाओं मतलब पहले जह था जालिंट होकर मेरी कॉंसेंट्रेशन बिगार के डिस्टर्ब कर रहे हो ऐसा क्यूं ठीक है क्या ठीक है मैं जब बोल रही उसका जवाब दो मुझे डिस्टर्ब क्यूं कर रहे हो ठीक है ओओ यह पॉगल हो गया है चलो जाओ पापा के साथ फ्रेंडली होना चाहती थी नहीं हो पाई मार के साथ ओपन होना चाहती थी नहीं रह पाई मैं खुद अपने आप में रहना चाहती थी नहीं रह पाई मैं दूसरों की तरह रह रही थी पर तुमने देखा कि वो मैं नहीं हूँ इसलिए डिस्टरब हो गई थी तुमने आइडेंटिफाइ किया कि असल में मैं क्या हूँ मेरे अंदर जो मदलावाया वो तुम्हारी मज़ा से आया अब यह सब होने के बाद तुम सालेंट होकर जा रहे हो मैं मैं नहीं हूँ यह बात तुमने आइडेंटिफाइ की थी मेरे अंदर जो मदलावाया वो तुम्हारी वज़ा से आया है और उसके बाद सालेंट होकर जा रहे हो तुम्हें मार्क्स के साथ बाते भी करना आ गया अगर हमारे बीच के डिस्टन्स को मिटाना है तो पापा को इंप्रेस करना होगा इंपॉसिबल हाँ तुम्हारे पापा नहीं मानेंगे यह इंपॉसिबल है कि इंफॉर्मेशन चाहिए मुझे कि इस्टाल्मेंट भरना पेटी में क्या कार्ति के डिटेल्स चाहिए अभी देता हूं वैसे डिटेल्स लेना इता इसी नहीं है वह लड़की जो है वह बेटी है केशोंकार की वह तेल्गु वालों में सबसे बड़े भाई डरा रहे हो हो या फिर डर रहे हो बैसरा समल के बोल रहा हूं पागल कहीं का भाईया हां मुझे भूल तो नहीं गए उसकी बेटी के प्यार में पड़ गया हां भीया कार्ट दे दिया तो सुचा अडिया भी दे दो गया लेकिन उस केशव बलू को कैसे इंप्रेस करूं वो तेरे बारे में सारी इंफोर्मेशन निकाल रहा है वो किसलिए अरे तुने जो कमाल किया ना उसके आदमियों को मार करके इसलिए वो तेरी बहादुरी से बहुत परभावित हो गया है इसलिए सोच रहा होगा कि अपनी बेटी की शादी तुससे करवा दूं थैंक्स मैंने कोई आडिया ने दिया भाई पर मुझे तो आ गया ना भाई गाउं का चरित्र हमारा चरित्र होना चाहिए अगर तुम दौनों में दुश्मनी है तुका एक दूसरे को मारोगे पर जिससे दुश्मनी नहीं उस पर हमला क्यों किया क्या बात कर रहे हैं सर बंजी कब किसके उपर हमला किया भाई उस दिन जो बच गया था वो यही है सर मैं हैदराबाद से यहां पढ़ने के लिए आया हूँ जैसे मैं बस से उत्रा तो वो आपका आदमी है ना वो मुझे बोला कि यहां पर ब्रेकफास्ट बहुत अच्छा मिलता है और इडली सामबर का ओडर दे दिया लेकिन बाद में मैंने देखा कि वो वेराटी वेराटी के ऐसे से चकुली कर आ गया था मार देते तो मेरी समाधी बन जाती सर मेरी फैमिली की रिस्पांसिबिलिटी कौन देखता अरे रे हमारा कुछ नहीं कर पा रहे है तो किसी बाहर से आई हुए आदमी पर अपनी ताक आयत का काम सिर्फ बातों से नहीं चलता सबूत चाहिए अबे सफेद दड़ी तेरी तो तुम लोगों ने इसको देखे बिला इसके साथ फोटो किछ वाली आ है यह फोटो क्या है रहे सेलफी बोला था भाई इसलिए मैंने तुझे सेलफी यह नी थी हां कि जायो कोई भे नहीं आया तो क्या उसके साथ तुम ऐसा बरताब करोगे या तो तुम पंचायत के सामने माफी मांगो तो एक बात कान खोल के सुन लो तुमारे जगे कोई और लीडर होगा माफ किजिए स्थर पंची चलो रहे फर्स्ट टाइम बिना कुछ भी खाए हमारा पेट भर गया एक बार जरा हमारे घराओं खाने बार जरूरा करेंगे जम करें हालो मिस कार्थिका मिसस बनने के लिए तयार रहो हां तुम्हारे पापा मुझ पर अब फुल इंप्रेस हो गए है बोले फ्री होते खाने पर आजा ना एसा क्या कर हमारे घर पर फंक्चन है तम करीं आजाओ क्या बात है अट बिर्यानी खाएगा आपकेश अब बिर्याणी खाने के लिए तेरे सफूर के घर पर क्यों देखेगा तो जान से माण लादबर आपे अरे डर मत मेरे ससूर जी मुझे पर फोल इम्प्रेस होगे हैं और उन्होंने खुद मुझे खाने पर बुलाया है अच्छा मेरे सफूर जी का घर पता है क्या कर रही है पूरे घर में पानी कर दिया क्या है यह सब तो बच्चों के साथ बच्ची बन गई यह पकट जा कर वहां बान दे माँ जा क्या कि आप बादा कि आ यहा यहार को रेक्टा यहार क唉 यह आए क्या देख रहे हो हम अभी टेक थड़ी यह चल वह चुल अपयों ह१ाओ कि यहां पर हो क्या राहिए यह अंकल के घर पर अंकल नहीं रहेंगे तो और खुन रहेंगा यह तो तमील लोग है न हम लोग भी तमील है न किसने बोला मैं तमील वाला हूं मैं तो तेल गूँ हूं न नहीं तो तो क्या वाली है् तो क्या मैं जैपान वाला हो गया अंद्रा का है पूछा तो मना किया था न अ..भी अधरा बाद तेलंग गाना में यह न कि ए जोक मत कर तुने हमारे साइट से फाइट की थी मुझा फाइट करना इंट्रेस्टिंग लता है मैं किसी के साभ भी फाइट कर सकता हूं अबे पागल है क्या तू फेरी शकल देखके तुने नहीं समझा कि मैं तैमिलियन हूँ अबे शकल पी लिखा होता है क्या अबे तू अबे मरवाने वाला है अब क्या करें क्या करें हमारी साइट का है सोच कर तुछे लड़की पटाने में मतल्स करता हो मैं अगर यह बाद उ बेटी का नाम भी कारतिका है फंस गया यार एसके प्टा जी के जनम दिन पे वो बकरे की नहीं इंसान की बली मांग रहे है इसका तुस्तर काट दूंगा काट डालो अँगा कार। अँगगा हुआ झाद थπα के झाद हेलो हाँ बिटा कैसे हो कहा हो लाइफ में फॉर्स टाइम पाप घर की याद आ रही है उसे घर की याद आ रही है बहुत बदल गया है अब तो सारे बच्चों और अर्थों को अंदर लेके जाओ लुको बेटा हमारा दुश्मन होने के बावजू दिये यहां पर क्यों आया है यह जानना बहुत कर करें ज़रूरी है आया नहीं अंकल उसे यहां पर मैं लेकर क्या हूं मैं अट वह आप अश्लां बैठा तेरे से जादा होश यार हूं है तुग मुझे भशाना चाहता था ना तुझे मैंने भशा दिया रिधा था चल रहा को सिण कि यह नहीं वो नहीं दोनों को खत्म कर दो पानी में डालूं क्या अब गदों दिखाई नहीं देता तुम लोगों को तीछे अर्जा परना जटका लगेगा अरे पापरे इमोशनल में इनको यह भी नहीं पता चला कि करण चला गया है अब क्या करूं तुम लोग अपने हथियार नीचे डाल दो हम लोग चले जाएंगे थादा की है त्यादा तो नहीं है न क्या सोच रहा उनकी जान जान है और हमारी जान जान नहीं ढाल दे अब इसे रठेर जाओं क्या बात कर रहा है तेरे पास हिम्मत नहीं है तो मुझे ते मैं डालता हूं सब को हिना दूंगा बाइक की चावी दे यह ले तो गाड़ी स्टार्ट कर यह अब कहां डालना है डालते रहे मैं तो चला अब बोलो बाइस वाट टू डू एंड वाट नाट टू डू डालू मैं डालू इधर डालू इधर डालू जैसे ही टीवी चालो किया बिजली चली गई करेंग मां तूने जूतों का दिया है अब तो फिर से आगया है जह बहुता तो फागू जाँगा वो लोग मुझे बाड़ डालेंगे अपने दादा की चकह से पूरी गुरूँगा उनके सपने सपने रह जाएंगे अब तेरी वज़े से मुझे इंप्रेस करना था उससी से पंगा ले लिया मैंने कारती का बोले तो कौन से कारती का पूछना चाहिए था पैसे ले मैंने सब कुछ पूछ डाला और मेरा वो दोस्त गोपाल बोलता रही है तेल्गु वाला है तेल्गु वाला है मैंने नहीं सुझी उसकी बात पांगल हो गया ता मैं आखे बंद करके वेज को समझके खा गया अरे जो हो गया सब छोड़ना यार उस वारे में क्या अरे ऐसे माफ करना मैंने तेरी बात नहीं मानी यह हमारा ही बंदा है तुम लोग ने कैसे पता लगाया वो क्या है ना कि विकेंड में भी दारू पी रहा है ना इस ही लिए यहां क्यों आये हो तुम मैंने देखा यह दिल्गु वाले से बात कर रहा था कोपचे में लेकि इसको अच्छे से धोड़ाला मैंने बात करा तो दोड़ाला रूम में रखेगा तो नहीं पता होगा तो रहेंगे पता होगा तो क्यों रखेगा अरे कैसे भी छुपा के त्यसी बात कर तो मेरे सामने बात किया तो चलबात मजे माफ करता हूं अरे जी की जिन्दा मत कर ऐसे देखलेंगे घं से चला है बेचारा सूसू उसने नहीं तूने किया है वो मेरे गावं आया पकर नहीं पाए मेरे करीब आया समझ नहीं पाए मेरे घराए कुछ नहीं कर पाए फिर तुम लोगोंको पर ली का इसा पर एदा क्या अपने गुस्टे को शांद करो आज के बाद जो भी करेगा मुझे पता चल जाएगा क्या कल करेंट गया तो पता नहीं चल पाया वो जो करेगा वो पता चलेगा पंचाइत रखेंगे तो इसरत चली जाएगी और अगर ऐसे छोड़ दिया तो मन को शांति नहीं मिलेगी और से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कुछ तो करना पड़ेगा जा तुम लोग कॉलेज का लड़का बोल रहा है तेरी बेटी को नहीं पता है क्या हमारे गाओं में जो कदम रखने के लिए ड़ते हैं वो घर पर आ गया इतनी हिम्मत किस ने दियों से अचीब से कपड़े बालों को कलर और इंग्लीश में बातें करती है बापरे क्या ये हमारे घर की बहु बीटियों की लक्षण है और पढ़ाई में कौन सी अच्छी है हमारा मुर्गा जितने अंडे नहीं देता उससे ज्यादा तो तेरी बेटी लेकर आती है घर में अगर इ कार्थिका कार्थिका पापा जो लड़का कल आया था वो तुम्हारे कॉलिज में पढ़ता है जी पापा क्यों आया था इस पुद्धी नहीं फसाया है बंदर कहींगी जवाब दो आप मुझे पर शक करें हैं पापा अब हमारे घर में तो लागों लोग आएंगे ना अब वो भी आ गया इसमें मैं क्या कर सकती हूं और यह पापरी इसने तो फिर से ड्रामा शुरू कर दिया अगर ऐसे ठाना तो मैं कॉलिज नहीं जाओंगी ठीक है कॉलिज छोड़के अब और को मुझे पढ़ना है आप इने का पढ़ो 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 जबदस्ती मुझे होस्टल में डाल दिया ठीक है माना कि आपका गाव में नाम बढ़ा है लेकिन मैं सिसली कि आप कर से बोल सको कि मेरी बेटी इंजीर है मैंने कितनी महनद से पढ़ाई की थी और फर्स मैं वीरा मुथु बोल रहा हूं मेरी बेटी की पढ़ाई कैसी चल रही है स्पीकर पर डाल शीज वेरी बैड स्टुडेंट मैंने क्या कहा था अगर किसी ने ऐसा बोला तो उसे एक घंटे उठक-बैठक करना पड़ेगा शीज ब्रियंट स्टुडेंट इस बार की एक्ज साइट तो भी नहीं रोख सकता और खुश हो तब भी नहीं रोख सकता किस्मत मेरी चल यार आजकल बिलकुल मजा नहीं आ रहा पढ़ाई में तो मनी नहीं लग रहा मेरा सच क्या रहा हूं मैं फ्रेंड्शिप तो तुम्हारी है साथ में आते हो साथ में जाते हो भाई तुझे एक कहाटी सुनाता हूं या क्या समझ ब których में या बताना एक साप ने एक साथö एक साथ रहते थे एक दिन पावर चला गया थो पता चला कई ये तो सिर्फ साप उर नहीं था और doesnुक्त और से उसका पावर चला गया था लोगों को पता चलेगा तो तो संको म फोन लगाता हूँ जौब नहीं देती मैसेज का रिपलाई भी नहीं क्या हुआ है बोलो ना जवाब दू जब तक बात नहीं करोगी हाथ नहीं छोड़ोंगा हमारा मिल नहीं हो सकता लेकिन क्यों तुमने क्यों नहीं बताए कि तुम तमिलों यह मुझे बताया अगर जात्म प्रण नहीं होगा भूल जाओ मुझे ओहो मैं तेलगु वाला हूं यह जानकर चाहत कम हो गई है तुम नहीं जानते ही इतना सा नहीं है एक तेलगु घर आ गया था तो तुमने देखाना क्या हो गया था अब अगर हम दोनों को मिलना है तो पहले हमें दोनों गाउं को मिल के चप्सक्त तुमने तेलगु वाले को रूम में क्यों रखा है यह मैं यह हो तुछ जगाने के लिए किया वेरी जिदनीकी के साथ खेल रहा है तुभाई सुख नहीं है संतोश नहीं है तो नहीं तो छीख से लाइफ को नींद कर खराब नहीं करना चाहिए मरने के बाद तो वेसी हमेशे के लिए सोजाएंगे लगता है तुई मार डालेगा अचा ये बता ये दो गाउं को मिलानी के लिए क्लिए करना पड़ेगा वीर और केशो जब तक एक नहीं होगे ना गाउं एक नहीं होगा मेरे ससुरी जी बहुत मूर्ख है बात नहीं सुनेंगे और कैसे मिला सकते हैं बिरिया निखाएगा है कहाँ पर क्या यार बिर्यानी के नाम पर हमेशा अदाल करने के लिए सोचता है इन्हें पता चलिया कि मैं तब ही दो काट डालेंगे अरे इसलिए तो ये टी-शिट पहना आए तुझे बेटा तुम्हारे आने से घर में रोश्णी आ गई आजा यह कौन है मेरा फ्रेंड है इंकल भाई मुझे तो यह उस पार्टी का लगता है कि टी-शिट नहीं देख रहें किसकी तस्वीर चपी है आँखे चली जाएंगे शक करने से आजाओ आजाओ इसा लगता है जैसे मैं अपने आपको देख रहा हूँ अच्छा खाना बिल्कुल गरम है शर्माना मत पेड भर के खाना बेटी कार्टिका अरे बेटा तेरा क्लासमेट आया है आना केशव अंक्यल अगर आप बुरा नाम आने तो एक बात पूछू आपने अपनी बेटी का नाम कार्टिका ही क्यों रखा उस वीरा मुथ्थू ने अपनी बेटी का नाम कार्टिका रखा इसलिए क्या सिर्फ उसी की बेटी सोभाग्यवती है मेरी नहीं सिर्फ ये नाम वह इस लिए रखा दिया कि कार्थिकाना मैं भी रख सकता है खाना खाओ अब इस घर में एक बेटे की जो कमी है जो मेरे दुश्मनों को मार भगाए मैं असा दामा तुम में देख रहा हूं क्या तुम मेरी कार्थिका से शादी करें सर मैं विरामुत्तू की बेटी से प्यार करता हूं मैं यहाँ तुझे अपना दामाद बनाना चाहता हूं और तो दुश्मन की बेटी से प्यार करने की बात कर रहा है आपके बेटी से शादी करके क्या मिलेगा आपकी बेटी को पती और आपको दामाद मिलेगा बस अगर मैं उसकी बेटी से शादी करूंगा करेगा तो अगर करूंगा तो उस घर का दामाद बनूंगा मतलब वो क्या तेरे पाउंद होएगा यानि वो हमारे सामने सिर तो वो लड़की तुससे प्यार करती है क्या? जान दे देगी सर, हमारी शादी के लिए आपकी help चाहिए बेटे, अब तु इस विशे को छोड़ दे तेरी शादी पूरे गाउंवालों को पता चलेगी वीरा मुद्धू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना पाएगा तेरी शादी में धूम धाम से करूँगा जबान दे रहा हूँ वो लड़की तेरी ही होगी जा झाल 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 वो एब फ्रेक अटछआ झाल कोई काटने वाला नहीं था औरतों का सहारा लेके घर में कदम रखा यह क्या हो रहा है सर मैंने क्या बोला था वीरा मुथ्थू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना पाएगा तेरे शादी मैं धूम धाम से करूँगा इतना सब कुछ होने के बाद उस लड़की से शादी कोन करेगा उसके सामने कोई आप्शन ही नहीं होगा तो यह उसका दामाद है यह फिक्स हो चुका है लेकिन सर यह सब करना तो गलत है अभी जो मैं कर रहा हूँ वो सब तुम्हार जी क्या बोलते हैं इन्हें फैसला सुनाना ही पड़ेगा सुनो जो हो गया सु हो गया कहकर बात को खतम करोगे ऐसा नहीं चल सकता क्यों केशव क्या किया तुमने ये एक लड़की की इसत को सरयाम उच्छाल दिया यह बात कैसे भूल गया तू कि एक लड़की की इसत माफी मांग सर्पन जी क्या हुआ मेरे खिलाफ बात करेगा तू कि तुझे जिस चाइदाद पर घमन है ना उसे खरीद कर मैं तुझे इस गांव से निकाला दे सकता हूं या तो माफी मांग या यह गांव छोड़कर जा मुझे माफ कर दो मुथ्थू देख बेटा तू गाउं में बाहर से आया है गाउं में लपड़ा क्यों कर रहा है कॉलेज में डिग्री लेने आया है ना तो वही कामकार जान पर मत खेट आज के बाद गाउं के किसी मसले में टांगड़ाई तो पंचाय बीच में नहीं आएगी सुन रहे मुथ्थू नि दोंगा एक हफ्ते के अंदर अपनी बेटी की शादी तैकर उसकी शादी करवाऊंगा अगर कोई भी बीच में आने की कोशिश करेगा तो पंचाय नहीं पंचनामा होगा कि एए चलो रहे कि चलती हूं टेक एल बाई बाई गोल्स बाई रीजिनल फिलिंग्स पर अधारी था ये कॉलेज और तुमने इसका मीनिंग ही बदल दिया इस गाउं के जगणों का असर मेरे कॉलेज पर ना पढ़ने पाए मैंने हमेशा यहीं चाहा है और ऐसे में मेरे कॉलेज के स्टुडेंट की वज़े से इस गाउं में जगणा हुआ जो लोग मेरे कॉलेज की तरफ आंक उठाकर देखते नहीं थे वो मेरी तरफ उंगली उठाकर अपनी बेटी को लेकर गए आपको जो दुनिया नजर आती है वो नहीं है सर आप जैसा सूच रहे हो वैसा यहाँ पर कुछ करेक्ट नहीं है हर कोई यहाँ पर बस नाटक कर रहा है सीसी कैमेरे के सामने अलग और आपके सामने अलग कॉलेज में फ्रेंड्स हैं इसका मतलब यह नहीं है कि सब लोग मिल चुके हैं रीजनल फिलिंग्स उनके खून में है इसलिए तमिल वाले समझ कर तेलगो वाले नफरत करने लगे और जैसे उनको पता चला कि मैं तेलगो वाला हूँ तो तमिल वाले नफरत करते हैं गाउं में जगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है सर यहीं पर एक दूसरे की जान के दुश्मन है कमीन उन्हें हमारे साथ दोखा किया छोड़ेंगे नहीं उन्हें चलो तेलगु वाले के लिए तेरा क्या ओपिनियन है बहुत अच्छे लोग है उन्होंने ही बहुबली बनाई थी ना अच्छा तो इसलिए कटपा की दरा पीट पीछे वार किया तूने हां कौन सी पीट की बात कर रहे हो भाई क्या आपस में लडाई कर रहे हो तुम्हें पीटने के लिए आज हम लोग आए हैं चलो रे आतो आजाजा रुक क्यों गए मारू न यहां तो कैमरा भी नहीं लगा है ओहो मैं समझ गया तुम लोग यहां इसलिए मार पीट करते हो कि मुझे पता न चलने पाए मेरे सामने बहुद डिसिप्लिंड नजर आते हो तुम लोग कॉलिज की फीस नहीं भर सकते स्कॉलोशिप देता हूँ मैं एक्जाम फीस नहीं भर सकते तो एकस्क्यूज देता हूँ मैं खाने के पैसे नहीं होते तो अपनी सेलरी से केंटीन का बिल भरता हूँ मैं और इसी लिए तुम लोग मेरे सामने डिसिप्लिन का ढोंग करते हो दोखे बाज हो तुम लोग इस तरह जगणने से क्या फाइदा होगा तुम्हें अच्छे मांक्स मिलेंगे अच्छी नोकरी मिलेगी या तुम्हारा फीचर ब्राइट होगा कोई फाइदा हो तो मैं तुम्हारे साथ लड़ने के लिए तयार हूँ राज ये भले अलग हैं लेकिन देश तो एक है ये बॉर्डर को लेकर जगणे क्यों कर रहे हो भूल जाते हो कि हम सभी भारतवासी मैं नेक्स्ट जेनरेशन तयार कर रहा हूँ और इस जेनरेशन में मैं स्टेट की फिलिंग को जड़ से खत्म करना चाहता हूँ लेकिन तुम लोगों ने मेरे विश्वास को तोड़ दिया तुम लोगों को ना सुधार पाना मेरी अपनी गलती है इसलिए मैं इस कॉलेज से अपने आपको रस्चिकेट कर रहा हूँ गुड़ बाई आपको नहीं बोलना चाहिए सर मुझे बोलना चाहिए दरसल पैसो के लिए मैं बहुत नीचे गिर गया था इनके भी इस दूरी नहीं पैदा करना चाहता था सर मैंने जो गलती की है उसके लिए आप कॉलेज छोड़कर चले जाएंगे तो कॉलेज की नीव हिल जाएगी सर यह पाप मुझे पर मत चड़ाइए सर हमसे बहुत सारी गलतिया हुई है सर आज हमें बहुत अफसोस हो रहा है हम सच में शर्मिंदा हैं सर आप जैसा चाहते हम वैसा स्टुएंट बन कर दिखाएंगे सर हमें एक मौका दीजिए सर हमारा यकीन कीजिए अब हम आपस में नहीं लड़ेंगे अपसे हम दोस्त की तरह रहेंगे सर कि आम सॉरी भाई बले अंजाने में तुमसे गलती हुई लेकिन अच्छा ही हुआ यही बदलाव में पूरे गाउं में चाहता हूं और इस कोशिश में जब भी तुम्हें मेरी जरुवत पड़े है तो तुम मेरे पास आ सकते हो सर वीरा मुथ्धु जी का गर यह है अच्छा पापा आफ्टर ड्राइवर जहां हम बोलेंगे वहां वो गाड़ी रोकेगा उसके बोलें समने ही उत्रेंगे शो सम एटिट्यूड अरे बेटा जाने दिला अड़ी देरी हो रही है मामी पेटा बिल्कुल सही कह रहा है अक् कार को चलाते रहो जब बेटा बोलेगा तभी रोकना काड़ी यही पर रोको पापा यह वीरा मुथ्धु का घर है ना एक बार देखा था बेटा क्या याददाश था देरी यह सब आपकी देन है मम्मी काफी तो बड़ी अच्छी बनाई है भाई साहब मेरे बेटे का नाइजीरिया में नर्सरी का बिजनिस है हाँ हेती करते है क्या अब यह क्या खेती की बाते लगा रखिए लड़की को दिखाई है ना जल्दी पान के खुश बूलू पत्य को छोड़ लड़की आए देख यह लड़की तो एकदम मोम की गुड़िया है कुछ भी मत बोला करो मेरे सामने आपकी नहीं मेरी फिलिंग्स इंपोर्टेंट है इनके साथ टू मिनेट्स प्राइवेट बात करना चाहता हूं विदाउट यू पर्मिशन आजकल तो यह सब कॉमन बात है ना हम सब लोग इने छोड़कर बाहार चलते हैं ना हलो पूरे गाउं में पूस्टर का क्या लफड़ा है क्या आपने किसी से लफड़ किया है आप मुझसे क्या सकती हैं यू गैन ट्रस्ट मी एक दोस्त समझ कर बोल दीजे प्लीज हां मैं एक लड़के से डीपली प्यार करते हूं तुम से शादी तो कर लोगी पर दल में वही रहेगा अब क्या बोलू मैं ना जस्ट लव जस्ट ट्रू लव हैट्स ओफ क्या मैं उसे बात कर सकता हूं प्लीज ओके डायल कीजिये ना हलो हलो कौन हलो ब्रो जस्ट अ मिनट हां जो बात आपने मुझसे कही एक बार फिर से दोराएंगी प्लीज तुम से शादी हो गई तो भी दिल में वही रहेगा कार्तिका थेंक्यू सो मच ब्रो मैं सोच रहा था कि लाइफ में रिवेंज लेना खत्म हो चुका है लेकिन तुम्हारी वज़े से फिर से चांस मिल गया रिवेंज मतलब मैंने एक लड़की से डीपली प्यार किया था ठीक शादी के टाइम उसका लवर उसे शादी के मंदप से उठा कर ले गया तब ही मैंने डिसाइड कर लिया था मेरी लवर ने किसी और से शादी की है तो मैं भी किसी दिन किसी और की लवर से ही शादी करूँगा अबे तु पागल हो गया क्या किसी और कर इवेंच मुझ पर क्यों देख हाथ की पाँचों उंगलिया बराबर नहीं होती है ये मामला भी ऐसा ही है एई क्रो ब्रदर एक हफते के अंदर मैं इस लड़की से शादी करूँगा शादी रोकने के लिए जो तू कर सकता है वो तू कर ले प्यार में धोखा मिलने में जो feeling मुझे हो रही है वो ही feeling तुझे भी होनी चाहिए तेरे character को जानने के लिए तोस्त का पता लगाना होगा और तेरे capacity जानने के लिए तुरे दुश्मन का यह एक तमिल फिल्म का डायलाग है जो तुझे मैं आज हिंदी में सुना रहा हूं पूरे दिल से आज से तु मेरा जानी दुश्मन है पापा यह लड़की मुझे पागलों की तरह पसंद आ गई है इंगेजमेंट नहीं होगी डारेक्ट शादी इंगेजमेंट के बिना कर लेते हैं एक हफते में शादी कैसे हैं और शादी एक मेंटल के साथ आप सिर्फ हां बोलो उसे उठा कर ले आते हैं यह तु बेवकुफ है क्या प्यार करने वाली लड़की कोई उठा के लाता है क्या मेरे भाई तो केशों को पसंद है ना फिर प्रॉब्लम क्या है मैं जुसे प्यार करता हूं वह विरा मुत्तु जी की बेटी है मुत्तु जी की बेटी लेकिन तुने तो केशों कर डिटेल वांगा था ना मिस अंडरस्टेंडिंग भाई तु इस लपड़े में क्यों पड़ गया किसी तेलगु लड़की से साधी करनी चाहिए थी ना अर मुझे तो वही लड़की चाहिए लड़की तभी मिल सकती है जब यह दोनों गाउं एक हो जाएंगे और एक करने के लिए हमारे मास्टर जी को पता है गाउं के जगड़े के बारे में कहानिया सुनाते रहते अगर एड्रेस चाहिए तो भाई साब से पूछो अरे बड़े मिया बड़े मिया आपके गाउं की कहानी जानने के लिए कॉलेस से लड़के आए बहुत खुशिकी बात है एक समाने में ह ये बात सन 1973 की है जब मदरास और तेलगू को अलग-अलग राज्य बनाया जा रहा था तिरूपुरम गाउं के लोगों को ये सुचित किया जाता है कि मदरास से आंद्रा अलग हो रहा है इसलिए राज्य सरहत का निर्वान हुआ है इस प्रकार जो सरहत है वो तिरूपुरम के बीच में से निकलेगी आप सब लोग आकर अपनी सिगनेचर कर दीजिए फिर इस गाउं को दो हिस्सों में अलग-अलग बांट दिया जाएगा ऐसा केंदर सरकार का ओर्डर है यह कैसी बाते कर रहे हैं तुम अगर यह बात हमारे जमीदार को पता चली तो जानते होना क्या होगा इस गाउं के ज तुके जए 부분이 बच्टो के जए भूनीप पनी तुकी जए सब को वपी बतुके जए जए रामातुर केशव की जये रामातुर केशव की जये बाई-बाई की तरह मिल जुलकर रहने वालों को अलग करने वाला, तू कौन है? सहाब, ये केंदर सरकार का आदेश है वो बंदकर, यहां की हम सरकार है, हमारा राज्य है हम हमेसा साथ रहेंगे और साथ मरेंगे तूने क्या सोचा, तू हमें अलग कर देगा तेरी सवादी तो हम लोग बनाएंगे हमारे बीच में लकीर कोई नहीं खीश सकता हाँ, सही कहा, हम लोग साथ जियेंगे और साथ मरेंगे साथ जियेंगे साथ मरेंगे सोचा था कि हम ऐसे ही मिल जुल कर रहेंगे लेकिन इस तरह सिखनेचर करके हम लोग फिर अलग हो गए ये क्या पहले तो मिल जुल कर रहेंगे बोला और अगले दिन ही साइन करके सीधे-सीधे अलग हो गए अच्छे इस बीच क्या हुआ था क्या हुआ इनको लगता है सर्दी हो गए कंबल देना भाई कंबल की जरोद नहीं है जादा जी को दौरे पड़े है क्या हुआ है कौन बोल रहा है मैं परम हां परम बोलो अरे तु किसे पोन पर बात कर रहा है युटरा रहा है युटरा इसके भी न्याजिश्य कर रहा है है अदर आखा है अधर है अदर ये छे आट आप और अ उन्हें होश आ गया है दादा जी उस दिन उस दिन बोलकर आप बहोश हो गया है क्या हो तो उस दिन भी मुझे फीट्स आया थार में गिर गया था उसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ पता नहीं अरे तो इनको उसी समय निकल लेना चाहिए था ना अबे चल आइसे असल मैं गाउं के जगड़ी की वज़े पता लगा नहीं होगी आप लोग यहां पर कैसे तुम्हारे पापा को फोन आया था हलो मैं आपकी बहु का होने वाला पती बोल रहा हूं रॉंग नंबर ब्लडी फूल हैलो कभी दस भिखारीं को एक साथ खाना खिलाया तुमने जो फोन फट से कट कर रहे हो प्री है क्या तुम्हारी प्रॉबलम क्या है यार प्रॉबलम मेरी नहीं आपके बेटे की है वो इससे प्यार करता है मैं उससे शादी करने वाला हूँ ये जानकर उसे बहुत बैड फील हो रहा है, कल से सैड फील भी होगा और पर सु मैड फील होगा, तुम डैड हो इसलिए उसे समहाल लो उसने आपको फोन क्यूं किया था, अब ये हमें क्या पता, तुम्हारा फोन स्विच्ड ओफ आ रहा था, तुमने फिर से क्या आफ़ाद खड़ी कर दी ये जानने के लिए हम आ गए, एक मिनिट हो, गुड मॉनिंग ब्रो, तुम्हारी फोन का वीट कर रहा था, सोनी से पहल राश्टपती है क्या, फागलो जैसी बात करता है, रिवेंज के लिए कोई लॉजिक नहीं होता, को ब्रदर, अबे तरी प्रॉब्लम क्या है, जब से मेरी लवर मुझे छोड़ कर गई है, मेरे लिए एक एक दिर काटना बहुत मुश्किल हो गया है, नोट बंदी में, प् इसमें कितना है डम, काउन्डाउन बिगिन, सांबर या दम बिरियानी, शंकर या राजा मॉली, हुआ क्या था? सुन बेटा, हमेना ये गाउं चाहिए और ना ही वो लड़की, हमारे साथ चलना बेटा, ये बात आपको कहनी चाहिए, खुशी से रहने वाले लड़के को यहाँ भेज़ दिया, अगर कुछ हो जाता तो? मा क्या मैं कभी भी किसी लड़की के पीछे भागा? क्या कभी किसी से बात की? लेकिन उसे देखने के बाद मेरा मन सिधे हो उस पर आ गया, अक्सर मैं जगड़ा जगड़ा करता था, लेकिन अब मैं जगड़ों से बहुत दूर रहना चाहता हूं मा, तो सुचिए मुझे लड़की कितनी पसंद है, आप चाहते हो ना कि मैं जिन्देगी में हमेशा खुश रहूं, मैं खुश तब ही रह सकता हूं, जब वो मेरी लाइफ में होगी, ये सब क्या है बेटा, कांता एक मिनूट, जब इसे जगड़ा करने के लिए मना किया था, तब ये माना था क्या अब इसे प्यार करने से मना करेंगे, तब मान पाएगा, मेरी बात तो सुनिए, इसे कुछ भी नहीं होगा, जाओ बेटा, तुम अपना काम करो, हम उस लड़की को हैदराबाद लेकर जाएंगे, थैंक्स पिता जी, ये अची है ना, सही का, ये अची है ना, इसे राने कालका रख दीजिए, अरे सुन, तुने कुछ खाया या नहीं खाया, कुछ दिर पहले ही के रहा खाया था, ठी, खा खाके मोटी हुई जा रही है, डूपकड कहीं की, अरो जितने लोग मरते हैं, पता नहीं ये या कब मरेगी, ठर की गएगी, क्या हुआ, तुन रोक यो रही है, बात क्या है, बता दो, गमारों ये ऐख फोर ये अहां चाहती हुआ, तो ये बाहर नहीं जाने दे, कैसे मिलेगी, अंकल, ऑंकल, घुपक्ते. काड प्रिंट्स हो गये हैं सेंटीमेंट की मुताबिक सेकेंड काड आपको देने आया हूं और सेकेंड कार्ड क्यों तो जल्दी लगा कर दे दो ना सम्धी जी को मिल गई हल्दी एक मिनिट पूरे चेहरे पर हल्दी जूला यहां पर बांती है आप शादी में जरूर आईएगा सीरियसली क्या लोग है बेटा टी या कॉफी आपकी बेटी मतलब यह कहना चाहरा है कि आपकी बेटी और मेरा बेटा जॉइंटली कार्ड डिस्रिबूट करेंगे क्यों है ना सूपर माई डैडी मेरे सर में दर्द है मैं कहीं नहीं जाओंगी मां तुम्हें बोल रहा हूँ जा के उसे तयार करो वैसे आप लोग कहां जा रहे हैं अकडब बकड़ मतलब तुम इनकी बेटी को लेके जा रहे हैं तो बताना तो जरूरी है ना अच्छा उसके कॉलेज में कॉलेज में नहीं भेजोगे वो सर में दर्द है ना ओओ बर्गत के साइस की सहली भी है कथा कहीं कप अफ्रेम में आ गई हो तो साथ ही चलो आओ जो सला देनी थी वो दे दी है ना यहीं की इसके साथ शाड़ी कैसे करोगी एक बार तो सोच लो लाइफ में कंप्रोमाइज ने करना चाहिए ऐसी बखवासी सला देने के लिए तुम जैसी यह बेस्ट बनी होती है मैंने कोई सला नहीं दी इसे पता है तू खाने के अलाव एक बाफैलो भी तो है हेलो ब्रो तेरी लवर मेरी वाइफ बनने वाली इस बास से मुझे बहुत खुशी हो रही है इसलिए फस्स कार्ट देने में तुझे ही आया हूं यह लो शादी का कार्ट तू ऐसा फाल्तू काम करेगा इसलिए मैंने प्लास्टिक का कार्ट पर मैं कुछ करेगा तुम मज़ा आएगा ना लेकिन ऐसे डाइम पर तुक्या करेगा यहां पर डायलोग होना चाहिए कि यह लड़की मेरी बहु बने की समझ गया ना बेटा तुझे मेरे सर की कसम है फिल्मों में सारी मां यही डायलोग मारती है आप भी मारिये ना मारिय हरी तुमसे दो मिनिट बात करनी है हरी तुमसे ही टू मिनिट बात करना चाहती है जा जो कुछ बोलना आज ही बोल देना समझा नेक्स टाइम ऐसा मौका नहीं दूंगा मेरा कार्ड फाड़ेगा तुट्राइ कर ले वो लड़की मेरे बेटे के साथ ही जाएगी इतना कॉन इस पानी को इस बोटल में डाल कर दिखाई है इसलिए मेरे सामने फाल्तू डालोग मत मारा करो अंगल किसी अनबड गवार के सामने मारना मेरे सामने नहीं क्यों इस बत्तमीज के मूह लग रहे है आप लिप लॉक कर लेते हैं गोड टाइमिंग है तेरा बैड टाइम आग तुम्हारे पगेर में नहीं जीज़कती और अपने पापा को छोड़कर भी नहीं जा सकती अरे पापरे कले यह मिल रहा और शादी मेरी होगी इस लड़की से तो इसको बहुत बुरा लगेगा कितना मजाएगा है ना अंकल मौके पर चौका मारूंगा मैं तो गल्ती से इंसानों में पैदा हो गया है रहे लव यू अंकल हारी मुझे बस्तों चाहिए हारी मुझे बस्तों चाहिए कि सर्व एक गंटे के लिए आपकी कार चाहिए है रखा किस दे दो अरे मैंने किस देने के लिए कहा था किस नहीं ओ सॉरी सर्व देख रहा हूं जब से आया है तुम बहुत बदल गई हो नो डाउट अरे उतरो उतरो जल्दी उतरो पता नहीं क्या क्या करना पड़ेगा यह बुड़े लोग यहां क्यों आए हैं सर देखने से नहीं लगता कि आए हैं या उठा के लाए गए हैं क्या कह रहे हो आज कल पूढ़ी और तो को भी उठाकर लें चलाओ अरे अरे साथ को लें चलाओ अरे बंदर कहीं के मैं पापड़ को देखने आई थी कि कहीं का उवे ना ले जाए और तू वहां से मुझे उठाकर लें करा गया अगर यह बात मेरे बेटे को पदा चल गई ना तो वह तुम सब लोगों का गला काट कर रखतेगा हां गला काटेगा तुम्हारे घर आकर कर करनी पाया यह हमारी जगह है चुप चप बैटी रहो वरना अतरक की तरह छील के फेक दूंगा यू ओर ड्राइफ रूट दादा जी नाना जी मुझे माफ करना कोई दूसरा रास्ता नहीं था मेरे पास एक जमाने में जब सब लोग एक साथ रहते थे आज इतने अलग की ह आ चोन होता है उठा के लाए तो कुछ भी पूझे का हम बताएंगे Yahoo एक बार ना उसकी बाद जुबान पर नहीं ला सकता इससे पहले की कुछ हो, हम लोगों को शराफत से जाने दो ये क्या बोल रहे हो, वो क्या कह रहे हैं और तुम क्या कह रहे हो मूचें सिर्फ तुमारे पास ही है, हमारे पास नहीं तुझे तो वो वहीं काट देता, अपनी बेहन की शकल देखकर छोड़ दिया ए तुम चुप रहो, ज्यादा बखवास मत करो, हमने जो भी किया है सोच समझ कर किया है, हमसे अपनी तुलना मत करो अरे ओ स्वामी, साथ में हमने जन्म नहीं लिया तो क्या, साथ में हम पले बढ़े तो है ना मेरे भाई इतने साल हो गए हमें अलग हुए, एक साड़ी भी भेजी तुमने उसे कभी, और याद है जब वो पेट से थी, एक हल्दी की गाट भी नहीं भेजी तुमने, और तुम्हें अपने बहन और जीजा याद है, जब वो मर रही थी बेचारी, तो भाईया भाईया कहकर आखरी व हूं सब कुछ, ये जो बात है वो composer 1983 की है, दादा जी, उतना टाइम नहीं है, हम साथ मिलकर रहेंगे साथ ही उपर जाएँगे, समझ गया ना?, साथ जिएंगे, साथ मरेंगे गए थे गले में हाट ढाल कर पर बाहर आये तो दोनों खून देल लगते हैं अधिन को वालों के विश्वास मत करना काट डालो सब्सक्राइब अरे सुनो तुम लोग कवीन के साथ मत रहना काट डालो सब्सक्राइब अब तक जो लोग भाईयों की तरह रहते आ रहे थे वो अब दुश्मन बन गए थे दोनों के बीच में एक धिवार खड़ी हो गई थी दरार पड़ गया उन रिष्टों में तब भी एक दुसरे कुमारा आप भी मार रहे उस रूम में हुआ क्या था दादा जी उस दिन उन दुनों के बीच उस रूम में क्या हुआ था कोई भी नहीं है जो इस बात को बता सकता हो चलो रहे अरे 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 सार इन लोगों को छोड़ कर तुम कहा जा रहे सर आप भी इंको छोड़ दो रेखा किस किस मागा तो किस दे रहे हो हालो करतिका गाओं के जगड़ की वज़े ही पता नहीं चल पा रही है और तुमारे घरवालों को समझाने का वक्त नहीं है तुम चलिया आओ मेरे पास तुम्हें मेरी सिच्वशन समझ में नहीं आ रही है मैं तुम्हारे साथ चल गई तो सब redव मेरे पापा को ताने मारेंगा 1946 जीते जी मरी जायगी ऐसा कुछ नहीं होगा तुम सिर्फ हाँ बोलो मैं अभी आकर तुम्हें ले जाओंगा तुम्हें जो बोल रहे हैं यह समझ में नहीं आ रहा है मैं अपनी फैमली को छोड़कर नहीं जा सकती तेरे जैसे लड़के को ठुकरा रही है लगता है वो तुसे प्यार नहीं करती समझ गया तु सुन रहा है ए अकेले पी क्या अरे बेटा इस गाओं के बारे में बेटा मेरा बेटा रो क्यों रहा है चलो बेटा मारो पापा को मारो हासो तु बेटा हासी नहीं आ रही है पापा ए तुझे मैंने आज तक कभी हारते हुए नहीं देखा है बेटा आज भी तु नहीं हारेगा इस गाओं के जगड़े के बारे में जानने के लिए मैंने रिवेन्यू रिकॉर्ड्स की छान्मिन की ये देख ये इंफॉर्मेशन मिलिये मुझे सन 1978 में दोनों जमिंदारों की जमीन का एक बड़ा हिस्सा एक ही आदमी के नाम से ट्रांसफर हुआ हेगी तु छिखे त। ये जुowerफल रिएंगering मिला रिपक्षे उम्ट हुकर, हु Fac्ब हुकर, हुकर, हुकर हुकर हुकर, हुकर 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 कि यह जो जो तेल्गु गाह वाला लड़का है ना वो सर्पंजी के घर में घुच गया है और हम सब को बहुत मारा है वो लड़का घुस्ते में आके कही सर्पंजी को मार ना दे आप जल्दी से आ चालिए वह कॉलेज वाला लड़का है ना वो घुस्ते में सर्पंजी के रूम में चला गया है पता नहीं क्या करेगा मुझे तो बहुत इंटर दे गरा है भाई किना सर्वे संतो निरामया सर्वे भद्रान पश्यंतू मा कश्चित दुख भाग भावेत कन्या को ले कराईये कि इस के चप्ते मुप्त स्ट्रूम को धिता सिना गात्र दुख भावेत को लि सुना है झाल अधनतर बढ़त सूटर पनी तो मंकलाना टोगा है? इसके से हुआ बताता है या तेरा सर फोड़ दू मैं बताता हूँ बताता हूँ मैं उस दिन आओ दोस्त आजाओ आज बहुत ही खुशी का दिन है ये मेरी तरफ से तुम्हें जो भी चीजें पसंद हैं वो सब यहां पर मौजूद हैं डायना अरे मेरे दोस्त दिल हो तो तेरे जैसा मेरे दिल के अंदर जो रूप बसा था उस डायना को लेके तुम बिटेंच से आया डायना तेरी नहीं डायना मेरी है दोस्त वाट और यू टोकिंग वो मेरी गल्फ्रेंड है अरे अंग्रीज लूग बटवारा करके चले गए लेकिन इसे मुझे देखे गए यह कैसी बाते कर रहा है तुम्ह यह पांच साल से छे मैने मेरे पास रहती है और छे मैने लंडन बौल रही है ना वह पहाड़ी ओपर मेरा अरे पागल हो गया क्या लंडन तो इसी बंगले का नाम है हमारे साथ यह भी जोंजने दोखा है इसमें कोई दोखा नहीं है जिसे जो समझना है समझे वह मेरी है और मेरी ही रहेगी ब्लेक और वाइट कोंबिनेशन एक नम पर्ढेर मेरी है और मुझे रहें रहें और मुझे चाहिए मुझे चाहिए तुम यहां क्या कर रहे हो देखो गोरी को मुथ्ट को कि प्यार से मुथ्टू बुला रही है यहां नहीं होता है तो तुम लोग यहां क्या कर रहे हो अरे बाप ले यह बात करने का टाइम नहीं है यह जा रहा है यह मेरी है मेरी और आयना हड है मतलब आउरत के लिए एक दूसरे को मारा आरे आउरतों के लिए कितने युद्धोए है उसमें से ये भी एक है ये बात आपको कैसे पता चली वहाँ एक फ्रेम में पहले एक बच्चा था वो बच्चा मैं ही हूँ शीज माई मम्मी लेकिन वो तो एक अंग्रेज है ना अरे गाउं की धूपी ऐसी है तुझे क्या पता मैच हो गया बस अच्छा तुम जमीदार कैसे बन गए अरे उनके पास बहुत सारे जायदा थी ना तो मेरी मम्मी ने एक से 500 ले ले दूसरे से 500 ले ले ली और मेरे नाम कर दी टोटल जमीन होगी एक हजार एकर और वो एक हजार एकर पाके में जमीदार बन गया पहले बता देते तो जगड़ा खतम हो जाता हुआ मैरी मम्मी ऐसी थी मैं कैसे बता सकते हैं कि कि प्रोफाइल निकालो कि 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 ही बना कि बजा है, आर वे कि अ हो आर भुल गुल कि पालो कि अ झालो ज खर सर बने है ँा तुम्हारे दादाओंने परसनल जगड़े को तेलगों और तमिल जगड़े में बदल दिया अगर ये गाँवालों को पता चला तो पूरा गाँव एक तरफ और तुम दोनों का परिवार एक तरफ हो जाएगा अब कोई आप्शन नहीं है तुम दोनों एक हो जाओ और आप मुझे अपना दमाद बना दो केशव जो चलेगे उनके लिए जखरने से क्या फायदा या तो माफी मांग या ये गाँव छोड़ कर जा अरे मुझे तुझे अच्छा दमाद और कहीं नहीं मिल सकता मुझे तुमारे जगे कोई और लीडर होगा हमें पता है हमें क्या करना है धोके बास तुझे छोड़ूंगा नहीं जहां हमारे दादाओं ने जान ली थी हम वहीं पर जबान दे रहे हैं आज के बाद हमारे बीच कोई जगड़ा नहीं होगा और इस गवाह के तौर पे मैं अपनी बेटी की शादी इस तेलगुवाले से करवा रहा हूं मैं इसे जगड़ा करने के लिए जगड़ा करने वाले गऑं में बेज़ा था लेकिन इसने दो दुश्मन गाओं में बेज़ा घूए को मिला कर एक कर दिया क्या समझति हो हम हमारी चैदाद पर कबज़ा करके तो हम पर राज कर रहा था शादी हो जाने दो फिर बताता हूं देखो हम लोग एक दृष्य का राज नहीं को सकती हैं अगर हम मेंसे किसी का विराज खुला तो गाँवाले उसे दक्के मार के निकाल देंगे इस उम्र में शोभा नहीं देगा सो जो चल रहा है उससे कंटिन्यू रहने दो को सुनो रिवेंज बैं कि क्या कंटिशन है और किर्नापिं के बाद तो दादी बड़ी पूरी तरह बदल गया है बहाँ आए करेंगे कि उसकी फिक्रमत करो मैं देख लोंगी कमाल हो गया यार पापा पापा पहुत मुश्किर हो रही है मुहरत बदलना ही पड़ेगा तुसकी कोई जरोत नहीं लड़की वालों ने दूरा ही बदल दी अरे क्या बखवास कर रहें पापा लड़के को मोशन होगा मुरत को बदलेंगे ना की दूले को बदलेंगे समझे ना अब खेल नहीं पड़ेगा अब खेलते हैं तो चलो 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 आजा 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 आजाओ